पुलिस वाले ने सुनवाई नहीं की तो sp साहब के पास चले गए और sp साहब ने भी कार्रवाई नहीं की तो क्या करें। तो भाई ऐसे में कानून से भरोसा नहीं तोड़ना है। आज मैं आपको पांच अलग-अलग ऐसी बातें बताऊंगा कि अगर आपको किसी के ऊपर कार्रवाई करवानी है तो वो भी हो जाएगी और अगर आपको कार्रवाई किसी पुलिस वाले के ऊपर करवानी है तो वो भी हो जाएगी। बस कानूनी जानकारी के लिए ना थोड़ा सब्र रहना जरूरी है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको जानकारी अच्छे से मिल सके। उससे पहले मैंने आपको ना ये वाला वीडियो बना के दिया था, बहुत सारे लोगों ने प्यार दिया, मैं उनका पूरी ज़िंदगी आभारी रहूंगा। लेकिन उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा कि सर अगर sp साहब भी कार्रवाई ना करे तो क्या करें। तो भाई आज उसी का जवाब मैं इस वीडियो में दे रहा हूं और कुछ नई बातें भी आज आपको बताऊंगा, कुल पांच तरह की ऐसी बातें बताऊंगा। लेकिन कार्रवाई करवाने से पहले ना आपको एक काम करना पड़ेगा ही पड़ेगा। कौन सा काम? आपको वो चीज़ sp साहब को बतानी पड़ेगी। कौन सी बात? अगर आप किसी के खिलाफ में कार्रवाई करवाना चाहते हैं और पुलिस वालों ने अगर वो सुनवाई नहीं की तो वो चीज़ आपको यहाँ एप्लीकेशन देना पड़ेगा ही पड़ेगा। या फिर किसी पुलिस वाले ने आपके साथ में अन्याय किया, आपको थप्पड़ मार दिया, ज़बरदस्ती जेल में बंद कर दिया, कोई झूठी धारा लगा दी, कोई झूठी रिपोर्ट बना दी, या फिर आपसे पैसे वैसे मांग लिए, कोई भी अन्याय अगर आपके साथ में हुआ तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, यहाँ पे एप्लीकेशन देना पड़ेगा ही पड़ेगा जी। अब कुछ लोग कहेंगे कि यहाँ पे तो एप्लीकेशन देके हम छिक लिए, कई बार दे चुके हैं, कुछ नहीं हुआ। मैं मानता हूँ ऐसा अन्याय हो जाता है कई बार, कुछ नहीं भी होता है, बहुत सारे लोगों के साथ में ऐसा होता भी है, ये चीज़ रियल भी है। लेकिन आपको ये करना पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि ये प्रोसेस है भाई, ये प्रोसेस होगा तभी आगे काम चलेगा। वो चीज़ आप समझ जाओगे जब मैं अगले पांच बातें आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले आपको एक काम करना है और अगर ये आपने एक काम कर लिया है तो जो एप्लीकेशन नंबर है वो आपके पास में होना चाहिए और उस एप्लीकेशन की एक कॉपी आपके पास में होनी चाहिए। और अगर आपने वो एप्लीकेशन बाय डाक भेजा है तो उस डाक की डिटेल आपके पास में होनी चाहिए। अब देखो क्या करना है। सबसे पहला काम तो आप ये कर सकते हैं कि जो भी आपका नज़दीकी मजिस्ट्रेट है उसको जाके आप ये सूचना दे सकते हैं कि सब मेरे साथ ऐसा ऐसा अन्याय हुआ है, किसी पुलिस वाले ने मेरे से पैसे मांगे, उसने मेरे को थप्पड़ मारा, उसने बेवजह मेरी कोई गलत रिपोर्ट तैयार कर दी है। जो भी आपकी शिकायत है आप दे सकते हैं एक सौ छप्पन तीन के तहत। लेकिन मजिस्ट्रेट साहब जाते ही आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे, क्या जो शिकायत आप मेरे पास लेके आए हैं क्या ये शिकायत आपने sp साहब को बताई? और उस टाइम आप क्या कहेंगे, नहीं जी वहाँ तो हमने नहीं बताई। फिर आपको वही भेजेंगे, जाओ पहले एप्लीकेशन वहाँ दे के आओ। इसीलिए कह रहा हूँ पहले ये प्रोसेस करना पड़ेगा ही पड़ेगा भाई, ये प्रोसेस है। यहाँ पे अगर आप करने के बाद कार्रवाई नहीं होती फिर यहाँ पे आप आओगे, फिर यहाँ पे आने के बाद वो आपकी एप्लीकेशन पढ़ेंगे, देखेंगे कि आपकी क्या शिकायत है, फिर उसके ऊपर वो इन्वेस्टिगेशन करेंगे, खुद इन्वेस्टिगेशन भी कर सकते हैं। और अगर इन्वेस्टिगेशन में आपकी बात सच्ची मिली, जो आपने शिकायत दी थी वो सच्ची मिली, जो आपने एविडेंस दिया वो सच्चा मिला, किसी भी पुलिस वाले के खिलाफ में या किसी पर्सन के खिलाफ में अगर कोई पुलिस वाला है और अगर शिकायत सच्ची मिली तो एक झटके में सस्पेंड कर देंगे भाई, और फिर चल पड़ेगी इंक्वायरी। और इंक्वायरी के बाद अगर उसको सज़ा मिली तो क्या पता डिसमिस भी कर दे, यानी कि ज़िंदगी भर के लिए नौकरी से हटा दे। तो सस्पेंड एक झटके में कर सकते हैं मजिस्ट्रेट साहब, ये उनके पास में पावर होती है। तो पहली चीज़ तो आप ये कर सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप यहाँ पे नहीं जाना चाहते लेकिन डायरेक्ट अगर आप शिकायत दर्ज करवाना चाहते हैं और आप यहाँ पे भी नहीं जाना चाहते तो आप डायरेक्ट भी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं, ये भी पावर होती है सीआरपीसी सेक्शन 200 के तहत में।
आप नज़दीकी मजिस्ट्रेट के पास में जाइए, अपनी shikayat वहाँ पे जाके लिखवा सकते हैं कि साहब मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ है कि मैं किसी के खिलाफ में कार्रवाई करवाने गया था, पुलिस वालों ने सुनवाई नहीं की, या फिर पुलिस वालों ने मेरे को थप्पड़ मार दिया, उन्होंने मेरे से पैसे मांग लिए, मेरी झूठी रिपोर्ट तैयार कर दी, तो आप उसके खिलाफ में shikayat दर्ज करवा सकते हैं। और उस shikayat कौन से सेक्शन के तहत दर्ज होती है मैं पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूँ, अब दोबारा नहीं बताऊंगा भाई, वीडियो लंबा बन जाएगा, तो आप वो वीडियो जाके देख लीजिए, मैंने वहाँ पे सारे सेक्शन बता रखे हैं कि आप कौन से कौन से सेक्शन किसके ऊपर लगवा सकते हैं। फिर मजिस्ट्रेट साहब खुद इन्वेस्टिगेशन करेंगे और फिर वही बात, अगर इन्वेस्टिगेशन में आपकी बात सच निकली, जो आपने एविडेंस दिए वो सच निकले, तो एक झटके में सस्पेंड कर देंगे और फिर इंक्वायरी चल पड़ेगी। और इंक्वायरी के बाद अगर उनको सजा मिली तो क्या पता डिसमिस भी कर दे। अब कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि सर एविडेंस कहाँ से लेके आए, सबूत कहाँ से लेके आए। तो भाई जिस फोन से आप मेरे को देख रहे हो ना, उसके पीछे कैमरा लगा है, वो कैमरा किस लिए है? फोटो वीडियो बनाने के लिए है। आप बना सकते हो, सबूत इकट्ठा कर सकते हो, ये भी आपके पास में अधिकार है। कुछ लोगों को अपने अधिकार भी नहीं पता, ये भी एक सच्चाई है दुनिया की। तो ये आपका अधिकार है, आप कहीं पे भी जाके वीडियो बना सकते हो जहाँ पे कैमरा ऐसे चलाना बैन ना कर रखा हो, ऐसे कई जगह बैन भी कर देते हैं, वहाँ पे जाके आप अपना वीडियो बना सकते हैं, सबूत इकट्ठा कर सकते हैं। किसी ने भी अगर आपके साथ में अन्याय किया तो वो चीज़ आप दे सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन के पीछे कैमरा नहीं है तो भाई एक दो सौ रुपये का कैमरा आता है, यहाँ बटन में लग जाएगा, जेब में लग जाएगा, किसी की वीडियो रिकॉर्डिंग कर लो, है ना, कोई भी आप सबूत इकट्ठा कर लो और वो दिखा सकते हो, देखो जी मेरे साथ अन्याय हो रहा है। तो सबसे बड़ा सबूत माना जाता है वीडियो रिकॉर्डिंग वाला, क्योंकि इसमें सब कुछ नजर आ जाता है भाई, है ना। और ये कुछ लोग ये कहता है ना कि मैं तो किसी को भड़का रहा हूँ, तो भाई मेरे यह वीडियो किसी को भड़काने के लिए, उकसाने के लिए नहीं है, ये सिर्फ जानकारी देने के लिए कि लोगों के पास में ये अधिकार भी है और अगर उनके साथ में अन्याय हो रहा है तो वो ऐसे भी कर सकते हैं। तो भाई आप यहाँ पे भी जाके shikayat करवा सकते हो, यहाँ पे भी जाके shikayat करवा सकते हो। इन्वेस्टिगेशन मजिस्ट्रेट साहब खुद भी कर सकते हैं, किसी और से भी करवा सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टिगेशन में अगर आपकी बात सच्ची निकली, अगर आप सच्चे हो, भाई अगर आप सच्चे हो तो डर क्यों रहे हो, जाके कार्रवाई करो ना। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इन इन धाराओं से कुछ नहीं होता, ये देश ऐसे ही चलना है, ऐसे ही चलेगा। भाई जब आपने पहले ही ये सोच लिया ना, तो फिर देश ऐसे ही चलेगा आपके लिए। और कुछ लोग जो सच्चाई के लिए लड़ेंगे उनका भला भी होगा। भाई अधिकारों के लिए आज के टाइम में लड़ना पड़ता है, चाहे आप हो या फिर मैं हो। तो भाई अपने हक के लिए लड़ो। आपको अगर अपना हक चाहिए, आपको न्याय चाहिए, तो आपको ही लड़ना पड़ेगा। आपके लिए मैं नहीं लड़ूंगा, आपके लिए आपका सगा भाई भी नहीं लड़ेगा। ये सच्चाई है, ये कड़वी सच्चाई है, आपको ही लड़ना पड़ेगा, आपको ही एक्शन लेना पड़ेगा। तो आप ऐसे कार्रवाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ भी नहीं जाना चाहते, यहाँ भी नहीं जाना चाहते, यहाँ भी नहीं जाना चाहते, तब एक सोल्यूशन और है। अगर आपके स्टेट में सीएम विंडो है, यानी कि कुछ स्टेट के अंदर सीएम विंडो, जैसे हरियाणा के अंदर है, अगर आपके स्टेट में सीएम विंडो का पोर्टल है, ये ऑनलाइन पोर्टल होता है, तो आप ऑनलाइन भी अपनी shikayat भेज सकते हैं। अब ये shikayat किसके पास जाएगी, तो ये shikayat जाती है सीएम साहब के पास में, जो आपके स्टेट का सीएम है। डायरेक्ट आपकी shikayat और आपके एविडेंस, आपके प्रूफ डायरेक्ट वहां पे जाएंगे कि मेरे साथ ऐसा ऐसा अन्याय हुआ है। तो फिर सीएम साहब उसको देखेंगे, उनकी टीम उनको देखेगी और फिर उसके ऊपर इंक्वायरी चलेगी। अब कुछ लोग सोचेंगे कि यार इतना बड़ा आदमी थोड़ी देखेगा, तो भाई देखेंगे, और जो shikayat आपने दी है ना उसका रिप्लाई जरूर आएगा।
कि उन्होंने क्या कार्रवाई की, वो रिप्लाई जरूर देंगे कि जो आपने एप्लीकेशन भेजी है, और वो इस एप्लीकेशन के ऊपर कार्रवाई जरूर होगी, भरोसा रखिए। और वहाँ पे भी यही बात कि अगर आपकी बात सच निकली, आपके एविडेंस अगर सही निकले, तो जिसके खिलाफ में भी आपकी एप्लीकेशन है तो उसके ऊपर कार्रवाई जरूर होगी और आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। लेकिन अगर आपके स्टेट में सीएम विंडो नहीं है तो अब ऐसे में आप पीएम विंडो पे भी ये चीज़ें लगा सकते हैं, यानी कि डायरेक्ट आपकी शिकायत प्रधानमंत्री तक भेज सकते हैं। फिर वही बात, भाई प्रधानमंत्री थोड़ी हमारी शिकायत पड़ेगा, तो भाई पड़ेगा और आपको रिप्लाई भी मिलेगा। ये मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, ये मेरी बरती हुई चीज़ है कि आपको रिप्लाई मिलेगा कि उन्होंने आपकी शिकायत के ऊपर क्या कार्रवाई की है या फिर क्या कार्रवाई नहीं की है। आप कोई भी शिकायत लगा सकते हैं यहाँ पे किसी पुलिस वाले के खिलाफ में, किसी पर्सन के खिलाफ में, जरूर कार्रवाई होगी भाई, सौ परसेंट कार्रवाई होगी, बस आप कानून पे भरोसा तो रखिए। तो यहाँ पे भी आपकी कार्रवाई होगी और अगर आपकी बात सही निकली, आपके एविडेंस सही निकले तो कार्रवाई भी जरूर होगी। और अगर कोई वहीं पे कोई सरकारी अधिकारी है, कोई पुलिस वाला है, तो उसको सस्पेंड करने में कोई देर नहीं लगेगी, एक झटके में सस्पेंड कर देंगे। ठीक है, इससे अगली बात, अगर आप यहाँ पे जाना ही नहीं चाहते और, और आप एक झटके में अपना काम करवाना चाहते हो, किसी पुलिस वाले के ऊपर अच्छी वाली कार्रवाई करवाना चाहते हो, सिर्फ घर बैठे, और आपकी जानकारी भी खुफिया रखी जाए, यानी कि पता भी ना चले कि भाई इस पुलिस वाले के ऊपर कार्रवाई किसने करवाई, तो उसका भी एक साधारण सा तरीका है। हर स्टेट के अंदर एक विजिलेंस की टीम होती है और मोस्टली स्टेट के अंदर सीएम फ्लाइंग की, फ्लाइंग की भी एक टीम होती है। अगर आपको किसी पुलिस वाले के ऊपर कार्रवाई करवानी है, अगर उसने आपके पैसे खा लिए हैं या फिर आपके साथ में कोई अन्याय कर दिया ना, तो विजिलेंस के पास में फ़ोन करें, घर बैठे फ़ोन करें। पहली चीज़ तो वो आपकी जानकारी को छुपाएंगे कि ये जानकारी उन लोगों को दी किसने, यानी कि आपका नाम कदे ही नहीं आएगा, कभी नहीं पता चलेगा कि ये शिकायत आपने दी है या नहीं दी है। और फिर वो उसके ऊपर कार्रवाई बिठाएंगे और रंगे हाथों पकड़ने की कोशिश करेंगे। और रंगे हाथों पकड़ा गया ना तो भाई बड़े बड़े रोते देखे हैं मैंने पुलिस वाले, ऐसे पाँव पकड़ते देखे हैं कि सर पाँच सौ रुपये की रिश्वत लिए माफ़ कर दीजिए, सर मेरे से, मेरे से गलती होगी, मैं आगे नहीं करूँगा। अरे एक झटके में नौकरी जाते देखे और एक झटके में सात सात साल की जेल जाते हुए देखे हैं मैंने पुलिस वाले। तो यहाँ पे भी आप कार्रवाई कर सकते हैं, लेकिन विजिलेंस का नंबर आपके पास में आएगा कहाँ से, या फिर सीएम फ्लाइंग का नंबर आपके पास में आएगा कहाँ से, तो टेंशन मत लो, डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, मैंने वहाँ पे नंबर दे रखे हैं, पूरे इंडिया के नंबर दे रखे हैं। हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो और बताओ कि किसी पुलिस वाले ने आपके साथ में ऐसा ऐसा अन्याय किया है, तुरंत कार्रवाई होगी भाई। आप भरोसा करो, कानून पे भरोसा रखो। कानून थोड़ा देर से काम जरूर करता है पर पूरी निष्पक्ष जांच करके करता है, ताकि किसी के साथ भी अन्याय ना हो, चाहे आप हो या फिर जिसके खिलाफ में आपकी शिकायत है उसके साथ में भी अन्याय ना हो। तो थोड़ा सब्र रखिए, कानून के ऊपर भरोसा रखिए। इन तरीकों में से आप कोई भी तरीका अपना सकते हैं और आप कार्रवाई करवा सकते हैं। अगर आपको किसी और के ऊपर कार्रवाई करवानी वो भी करवा सकते हैं, और अगर आपको किसी पुलिस वाले के ऊपर कार्रवाई करवानी तो वो भी करवा सकते हैं। यहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा ही मिलेगा भाई, ये चीज़ मत सोचना कि भाई ऑनलाइन काम हो तो रिप्लाई मिलेगा, आपको रिप्लाई मिलेगा ही मिलेगा। आप अपना फ़ोन चेक करते रहें, आपका जो भी आप मेल दोगे उस मेल पे रिप्लाई आएगा कि उन लोगों ने क्या-क्या काम किया है और कब कब काम किया, टोटल जानकारी आपको मिलेगी भाई। सरकारी काम है, थोड़ा देर से होता पर होता अच्छे वाला है। तो भाई ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो like share subscribe जरूर कर देना, किसी और भाई के पास में भेज देना। और मैं फिर कह रहा हूँ, ये वीडियो सिर्फ जानकारी देने के लिए, किसी को उकसाने या भड़काने के लिए नहीं है। Thank you भाई।